हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम हिंदी विषय के अंतर्गत अध्ययन करेंगे शब्द समूह के लिए एक शब्द के लिए पार्ट वीडियो टू। चलिए स्टार्ट करते हैं। जिसे बाहरी दुनिया का कोई ज्ञान न हो। कूपमंडूक, धरती और आकाश के बीच का स्थान। अधर, धरती और ग्रहों के बीच का स्थान। अंतरिक्ष, वह बिंदु जहाँ धरती और आकाश मिलते नजर प्रतीत होते हैं। क्षितिज, जहाँ पर नदियाँ मिलती है। संगम, जो तीनों कालों को जानता हो। त्रिकालज्ञ, जो तीनों कालों को देखता है। त्रिकालदर्शी। ऋण के रूप में दी जाने वाली सहायता तकावी, जो अपने पद से हटा दिया गया हो पदच्युत, जो पूजने योग्य है पूजनीय, जिस समय भिक्षा बड़ी मुश्किल से मिलती हो दुर्भिक्ष, जिस पर आक्रमण हुआ है आक्रांत, जिसने आक्रमण किया है आक्रांता, जिस समान जिसके समान कोई दूसरा न हो अद्वितीय, जिसके बराबरी का कोई दूसरा न हो बेजोड़, जिसकी धर्म में निष्ठा हो धर्मनिष्ठ, धर्म से संबंधित धार्मिक, धर्म को मानने वाला धर्मज्ञ, जिसका यश चारों ओर फैला हो यशस्वी, जो कभी मरे नहीं अमर, जो कभी बूढ़ा न हो अजर, बाएं हाथ से काम करने वाला शवचारी, जिसकी सुनने की शक्ति क्षीण हो गई हो बधिर, उत्तर व पूर्व का कोण ईशान, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पूर्व व दक्षिण का कोण अग्निकोण या आग्नेय कहलाता है। दक्षिण व पश्चिम का कोण नैऋत्य कहलाता है। पश्चिम व उत्तर का कोण वायव्य कहलाता है। पर्वत के ऊपर की समतल भूमि अधित्यका या पठार कहलाई जाती है। पर्वत के नीचे की समतल भूमि उपत्यका या घाटी कहलाती है। दो पर्वतों के बीच की भूमि को हम द्रोणी कहते हैं। और जिसका जन्म कन्या अविवाहित माँ के गर्भ से हुआ हो उसको हम कानीन बोलते हैं। नेक्स्ट देखते हैं।
ऐसी संतान जो वैध है औरस कहलाती है वो। ऐसी संतान जो अवैध है जारज। जो पुत्र अपने पिता के शरीर से उत्पन्न हो आत्मज या तनय। एक ही माँ के पेट से उत्पन्न होने वाली संतान सहोदर, दूसरी माँ के पेट से उत्पन्न होने वाली संतान अंत्योदर। वह ग्रहण जिसमें सूर्य चंद्रमा पूरी तरह ढक जाए सर्वग्रास या खग्रास कहलाता है। वह ग्रहण जिसमें सूर्य चंद्रमा आंशिक रूप से ढक जाए खंडग्रास कहलाता है। हरा भरा मैदान को हम सादुल कहते हैं और तारों भरी रात विभावरी, जिसकी कल्पना की जा सके काल्पनिक और जिसकी कल्पना न की जा सके अकाल्पनिक। नेक्स्ट देखते हैं। जो पढ़ा न गया हो अपठित, जो कल्पना से परे हो कल्पनातीत, जो आशा से परे हो आशातीत। सुंदर आँखों वाली स्त्री सुनैना या सुलोचना। जहाँ तक संभव हो यथासंभव, जिसकी ग्रीवा सुंदर हो सुग्रीव। दो बार जन्म लेने वाला द्विजज, जिसका कोई आधार न हो आधारहीन। आकाश स्पर्श या छूने वाला गगनचुंबी या आकाश को चूमने वाला गगनचुंबी। नेक्स्ट देखते हैं। आकाश को भेदने वाला गगनभेदी, जिसके मृत्यु जिसने मृत्यु पर विजय पा लिया हो मृत्युंजय। जिस काम के लिए वेतन न मिलता हो, जिस काम के सॉरी जिस काम के लिए वेतन न मिलता हो अवैतनिक। दूसरों से ईर्ष्या करने वाला ईर्ष्यालु। दोपहर से पहले का समय पूर्वाह्न, दोपहर का समय मध्याह्न, दोपहर व संध्या के बीच का समय अपराह्न, संध्या व रात्रि के बीच का समय गोधूली। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। रात्रि का पहला पहर सौर प्रदूष और मध्य रात्रि का समय निशीथ। ये निशीथ का भी बार एग्जाम में पूछा भी गया है। नेक्स्ट देखते हैं। रात्रि का तीसरा पहर त्रियामा, सूर्योदय से पहले का समय उषा काल, सूर्य उगने का समय सूर्योदय या अरुणोदय। देव पद्धति से मिलने वाला कष्ट अधिदैविक, व्यक्ति प्राणियों से मिलने वाला कष्ट अधिभौतिक। जो मांस न खाता हो निर्मासी, मांस खाने वाला को कहा जाता है सामिष।
और जिसके पुण्य कार्य के लिए आपने प्राण दे दिए हो, हुतात्मा। जो स्थानों से संबंधित हो, सर्वभूत। नेक्स्ट देखते हैं। लाल रंग का कमल कोकनद, सफ़ेद रंग का कमल पुंडरीक, जो अभी खिला न हो अप्रफुल्लित। दस वर्ष तक की अवधि अविवाहित कन्या गोरी, बारह वर्ष से सोलह वर्ष तक की नायिका किशोरी, अपने पति से ही प्रेम करने वाली नायिका स्वीकिया, दूसरे पुरुष से प्रेम करने वाली नायिका परकीया, वह नायिका जिसका पति परदेश चला गया हो पोषित पति का। नेक्स्ट देखते हैं। वह नायिका जिसका पति परदेश से लौट आया हो आगात पति का। वह नायिका जिसका अभी अभी विवाह हुआ हो नवोढ़ा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। वह नायिका जिसके पति ने दूसरा विवाह कर लिया हो अयोध्या अध्युडा। वह नायिका जिसका विवाह, वह नायिका जिसके विवाह का वचन दे दिया हो वागदत्ता। हंस की तरह चलने वाली स्त्री हंसगामिनी। हथनी के समान चलने वाली स्त्री गजगामिनी। मृग की तरह आँखों वाली मृगनयनी और मछली की तरह आँखों वाली मीनाक्षी। वह स्त्री जो पहले पति के मरने पर दूसरा, दूसरे से ब्याह गई हो पुनर्भू। जिस स्त्री के पुत्र और पति न हो अवीरा। वह नायिका जो प्रिय से मिलने के लिए रात के में निश्चित स्थान पर जाए अभिसारिका। वह सॉरी एक साथ अनेक तरह का काम करने वाला बंधु बहु बहुधंधी। नेक्स्ट देखते हैं। दस वर्षों के समूह को हम कहते हैं दशक। सौ वर्षों का समय कहलाता है शताब्दी। सौ वर्ष की संध्या, सौ की संध्या शत और पच्चीस वर्षों पर मनाए जाने वाला उत्सव रजत जयंती। पचास वर्षों पर मनाए जाने वाला उत्सव स्वर्ण जयंती।
साठ वर्षों पर मनाए जाने वाला उत्सव ठहरिका जयंती, हरिका जयंती। और किसी महान व्यक्ति के सौवें वर्ष का उत्सव जन्म शताब्दी। किसी महान व्यक्ति के निधन की वार्षिक तिथि पुण्यतिथि। जो नियमों अनुसार न हो अनियमित कहलाया जाता है। जो श्रेष्ठ गुणों से युक्त हो आर्य। धर्म का पालन करने वाले धर्मानिष्ठ। धर्म को जानने वाला धर्मज्ञ। नेक्स्ट देखते हैं। जिसे वाणी व वचन द्वारा न कहा जा सके अनिवर्चनीय। जो आँखों से सुनता हो चक्षु चक्षुग्रवा। जो जानने योग्य है ज्ञेय। जिसका क्रम न टूटे सतातत। जहाँ सेना रखी जाती है उसे हम छावनी बोलते हैं। मटमैले रंग का उसको हम धूसर बोलते हैं। अंगूर के रस से बनाई जाने वाली दवा द्राक्षासव। जो कष्ट सहन कर सके कष्ट सहिष्णु। जो आँखों के समान जो आँखों के सामने उपस्थित न हो परोक्ष। झूठी प्रशंसा करने वाला चापलूस। वह भारतीय जो विदेश में रहता है प्रवासी। अपनी इच्छा से आचरण करने वाला स्वेच्छाधारी स्वेच्छाचारी। नेक्स्ट देखते हैं। छाती के बल चलने वाला उरग। आँख मूंद कर पीछे चलने वाला अंधानुकरण। रंगमंच के पर्दे के पीछे का स्थान उसको हम नेपथ्य कहलाता है। जो दान पर चलता है दादात्य। अच्छा हृदय रखने वाला सुहृदय। और दिशाई की ही जिनका वस्त्र हो उसे हम दिगंबर कहते हैं। एक ही बात को बार बार कहना पिष्ट पेशन। घर बसाकर रहने वाला गृहस्थ। आज की वीडियो ही हम यहीं पे ख़त्म करेंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। मैं आशा करता हूँ मेरे द्वारा दिए गई ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।